ओम शांति। ओम शांति। ओम शांति। हमारी सर्वश्रेष्ठ तपस्या है बुद्धि को स्थिर करने की और आत्मिक दृष्टि बनाने की। आज हम ले रहे हैं बुद्धि को स्थिर करना। बुद्धि क्यों अस्थिर हुई? कहाँ भटकाया हमने अपनी बुद्धि को? किसी ने भटकाया विकारों के पीछे तो किसी ने भटकाया मानस्यान के पीछे, किसी ने भटकाया इच्छाओं की पूर्ति के पीछे, किसी ने ईर्ष्या द्वेष के कारण भटका दिया, किसी ने स्वार्थ के कारण भटका दिया। बहुतों में देखो क्या हो रहा है आजकल भी, तंत्र मंत्र का प्रयोग कराते हैं दूसरों पर, इसके सब बच्चे मर जाएं, सारा माल मेरे बच्चों को मिल जाए। भटकता है मन, पाप का घड़ा भर जाता है। ऐसे लोग सुखी कदापि नहीं रह सकते, मन की स्थिरता की तो बात छोड़ो। तो मन भटकाया है मनुष्य ने बहुत ज़्यादा, और आजकल इलेक्ट्रॉनिक्स ने मन को बहुत भटका दिया है। ऐसे कितने बच्चों के फ़ोन आते हैं जिनका मन भटक गया है, केवल नेट पे चार पाँच छः घंटे रहते हैं रोज, न जाने क्या क्या गंदगी देखते रहते हैं, विचारों में गंदगी भरते रहते हैं। बुद्धि उसको एक्सेप्ट नहीं करती ना, बुद्धि बहुत प्योर चीज़ है तो भटक जाती है, स्लिप जाती है, स्लिप हो जाती है इधर उधर। इसलिए हम यदि एक लक्ष्य बना लें कि हमें अपनी बुद्धि को स्थिर करना है, उससे पहले हम एक विशेष चिंतन करें, हम ये स्वीकार करें कि हमारी बुद्धि सर्वश्रेष्ठ चीज है, गॉड्स गिफ्ट है, ईश्वरीय बुद्धि, डिवाइन इंटेलेक्ट। हम स्वीकार करें ये सबसे ज़्यादा बहुमूल्य रत्न है हमारे पास। आत्मा की सबसे बड़ी चीज उसकी बुद्धि है। सेकंड आता है मन। बुद्धि मन को कंट्रोल करती है। बुद्धि अगर पावरफुल है मन को नियंत्रण कर सकती है। बुद्धि अगर स्वच्छ है तो मन को भटकने से रोक सकती है, उसे स्वच्छ विचार दे सकती है। तो हमें बुद्धि पर बहुत ध्यान देना है। बुद्धि और ब्रेन दोनों साथ-साथ काम करते हैं।
किसी को किसी से अलग करना तो बहुत मुश्किल है। बुद्धि सूक्ष्म शक्ति आत्मा की और ब्रेन शरीर की स्थूल कंप्यूटर। तो हमें इस ब्रेन को स्थिर करना है। तो पहले हम ध्यान दें, इस बुद्धि में हम गंदगी न भरें। अब हमें कुछ एक्सरसाइज करनी चाहिए बुद्धि को स्थिर करने की। बुद्धि को स्थिर करें आत्मा पर, जो हमारी सुंदर साधना है। मैं आत्मा भ्रकुटी की कुटिया में बैठी हूँ। मैं आत्मा परम धाम से आकर जैसे इस शरीर में बंद हो गई हूँ। मैं इसकी मालिक हूँ, मैं इससे न्यारी हूँ। चिंतन भी करें, विजुअलाइजिंग भी करें, दोनों चीज़ों की ज़रूरत होती है। कई बार हम क्या करते हैं, विजुअलाइजेशन की ज़्यादा कोशिश करते हैं, चिंतन नहीं करते, तो बुद्धि पावरफुल ना होने के कारण विजुअलाइज नहीं कर पाती। तो हम चिंतन भी साथ लें, फिर चार ओर देखें, सब आत्माएं हैं। चमकती हुई मणि देखें मस्तक के बीच, और सभी आत्माएं अपना अपना शरीर धारण करके भिन्न भिन्न पार्ट बजा रही हैं। आपके अपने घर में बच्चों को, पति पत्नी को, बुजुर्गों को, सबको इस दृष्टि से देखो, अपने रिलेटिव्स को, आपके आसपास के लोगों को, ये सब आत्माएं देह धारण करके अपने अपने फिक्स पार्ट बजा रही हैं। आप हर घंटे में एक बार ये करके देखें, केवल सात दिन करें, बुद्धि संपूर्ण रूप से स्थिर हो जाएगी। तो ये दो चीज़ों की हमारी तपस्या है। इस पर अब बहुत ध्यान देंगे और अपनी बुद्धि को ऐसा स्थिर करेंगे कि वो जब चाहे, जहाँ चाहे और जितना समय के लिए चाहे स्थिर हो सके।
बहुत बहुत थैंक्स. ओम शांति।